सबसे पहले सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार। और अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्लासेस का। जो प्रीवियस क्लास में हम लोग बात किए थे, वो प्रीवियस क्लास में हम लोग AUTOMATION के बारे में बात किए थे और हम लोग यहाँ पे एंड किए थे व्हाट इज़ PLC, है ना। और PLC का मतलब क्या है ये हम लोग प्रीवियस क्लासेस में बात किए थे। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट जो टॉपिक है वो ADVANTAGE और DISADVANTAGE है। इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम इसको वन बाई वन करके समझते हैं, क्योंकि कोई भी कंट्रोलर्स की अगर हम लोग बात करें, चाहे वो माइक्रो प्रोसेसर हो या माइक्रो कंट्रोलर हो या वो PLC हो या और भी जितने अदर टाइप ऑफ कंट्रोलर्स हैं, हर एक कंट्रोलर्स का अपना अपना मतलब अपना कुछ मेरिट्स हैं एंड उसका कुछ डिमेरिट्स है, जिसको हम लोग ADVANTAGE एंड DISADVANTAGE के नाम से जानते हैं। क्योंकि अगर आप या कोई भी आ, मतलब इस रियल वर्ल्ड में अगर आप, मतलब जाते हैं और कोई कंपोनेंट्स को आप देखते हैं तो हर एक कंपोनेंट को चलाने के लिए कोई ना कोई एक डिवाइस होता है और वो डिवाइस उसको चलाता है। तो चलाता है कहने का मतलब कि उसका कहीं ना कहीं कोई एक कंट्रोल सेक्शन होता है और वो कंट्रोल सेक्शन डिफरेंट लेवल का होता है, डिफरेंट तरीके का होता है। उसी में से एक कंट्रोलर है जिसके बारे में हम लोग आज बात कर रहे हैं और पिछले कई दिनों से हम लोग बात कर रहे हैं और आगे भी हम लोग बात करेंगे इसके बारे में, वो है आपका PLC। और हम लोग देखते हैं कि PLC का ADVANTAGE क्या है। सबसे पहले तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए लिखा है, in automated system PLC system is the central part of the process control system. Means कि अगर कोई ऑटोमेटेड सिस्टम है, कोई भी ऑटोमेटेड सिस्टम है, तो उस सिस्टम में जो PLC है वो सेंट्रल पार्ट होता है उस, उस सिस्टम का पूरे प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए। क्योंकि देखिए कोई भी AUTOMATION हो रहा है और ये देखिए स्पेसिफिकली हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे जो मतलब जो लिखा है उसका जो बैकग्राउंड है वो बैकग्राउंड है इंडस्ट्री से रिलेटेड, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से समझने का कोशिश करिएगा आप लोग, राइट। अब यहाँ पे देखिए क्या बोला कि जैसे अगर इंडस्ट्रीज की बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज में बड़े-बड़े मशीन होते हैं और बड़े-बड़े बड़े-बड़े मशीन होते हैं और वो कोई एक नहीं होता, वहाँ पे नंबर ऑफ मशीन्स होते हैं, क्योंकि number of machines number of devices को वो बना रहा होता है, राइट। और उस सारे मशीन को कंट्रोल करने के लिए क्या बोल रहा है कि कोई एक सेंट्रल कंट्रोलर होगा जो उस सारे मशीन को कंट्रोल करेगा और उस सारे मशीन का कंट्रोल करेगा मतलब मशीन को कंट्रोल करेगा या मशीन का प्रोसेस को कंट्रोल करेगा, तो मशीन का प्रोसेस को कंट्रोल करेगा। एक PLC सिस्टम मतलब one PLC can control the entire plant, entire plant है ना, मतलब प्रोसेस ऑफ एंटायर प्लांट कह सकते हैं ऐसा।
सेकेंड पॉइंट कहता है to run more complex process it is possible to run more PLC with a central computer. अब यहाँ पे देखिए सेकंड पॉइंट का मतलब क्या है कि अगर कोई कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है या और भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है तो ये संभव है कि हम लोग नंबर ऑफ PLC को हम लोग मतलब नंबर ऑफ मशीन्स को कंट्रोल करने के लिए नंबर ऑफ पीएलसीज का यूज़ करेंगे और वो नंबर ऑफ पीएलसीज आपका कंट्रोल हो सकता है ये एक सेंट्रल कंप्यूटर से। क्योंकि आप, हम लोग को क्या करना है, PLC को कंट्रोल करना, कहने का मतलब कि हम लोग को उसको प्रोग्रामिंग फीड करना, और प्रोग्रामिंग फीड करने के लिए कहीं ना कहीं हम लोग को एक कंप्यूटर चाहिए। मतलब कि उसका जो कंट्रोल, मतलब उसका जो कनेक्शन होगा वो होगा कैसे, PC to PLC and PLC to machine, इस तरीके से। तो वो जो कंट्रोलिंग होगा, हम लोग कंट्रोलिंग करने के लिए जो प्रोग्राम देंगे वो प्रोग्राम हम लोग कंप्यूटर पे लिखेंगे और कंप्यूटर के थ्रू PLC को फीड करेंगे। और जब एक बार हम लोग फीड कर देंगे तो उसमें मतलब उसको एक बार जब PLC को फीड करने के बाद जब ट्रिगर कर देंगे तो उसके बाद वो आउटपुट प्रोड्यूस करता रहेगा और मशीन उसके अकॉर्डिंगली करेगा। अब बात यहाँ पे ये होता है कि अगर मान लीजिए इंडस्ट्रीज में एक PLC है तो it is easy to run them, right? But if there are number of PLCs and all are connected, uh, matlab somewhere to the, uh, single computer, then it is also possible to run them easily. There is no matlab, uh, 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 मतलब there is not a problem for them, right? आगे देखिए क्या बोला है कि troubleshooting aids make programming easier and reduce down time. अब यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि जो troubleshooting aids make programming easier, right, and reduce down time, कहने का मतलब क्या है कि PLC में अगर मान लीजिए, जैसे देखिए जब PLC नहीं था तो हम लोग जितने भी मशीन्स को यूज़ कर रहे थे वो सारे मशीन्स थे मैनुअल, राइट? और मैनुअल मशीन पे अगर कोई प्रॉब्लम आता था तो it was too tough to identify where problem has come और which portion has got affected, see, right. लेकिन आज के डेट में सीएनसी मशीन है और सीएनसी मशीन पे ये बहुत ही इजी हो जाता है, मतलब प्रॉब्लम रिकॉग्नाइजिंग जो होता है वो बहुत ही इजी हो जाता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही प्रॉब्लम आता है तो वो उसका जो एचएमआई होता है, उसका जो मशीन होता है जिसके थ्रू ह्यूमन इंटरेक्ट करता है मशीन के साथ, तो उसका स्क्रीन पे आपका एक मैसेज फ्लैश आउट होता है और वो, वो मतलब उस मैसेज को जब आप क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तो वहाँ पे कुछ डिटेल्स लिखा रहता है कि this portion has got affected, मतलब problem has come on this portion, ऐसे करके। तो जब आप उसको देखते हैं तो आपको एक पता ना, मतलब कहीं ना कहीं एक आपको रेफरेंस मिलता है कि हाँ भाई मशीन का ये पोर्शन में कुछ ना कुछ डैमेज हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं कि उस प्रॉब्लम को ट्रबल शूट करने के लिए, मतलब without going here and there, we go to the exact location and we try to troubleshoot them.
राइट right, इस तरीके से करते हैं। तो ये क्या बोल रहा है कि अगर एक सीएन मतलब मैनुअल मशीन है तो मैनुअल मशीन में मतलब हम लोग क्या करते हैं प्रो, प्रॉब्लम को ट्रबल शूट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लेते, प्रॉब्लम को जानने में ज़्यादा टाइम लेते हैं कि प्रॉब्लम आया कहाँ पे है। क्योंकि सीएनसी मशीन में क्या है, वो हम लोग को एक नॉलेज कर देता है, मतलब इन शॉर्ट कि हाँ भाई प्रॉब्लम इस जगह पे आया, तो वहाँ पे ट्रबल शूटिंग में टाइम नहीं लगता। लेकिन मैनुअल मशीन में ट्रबल शूटिंग में टाइम लगता है, क्योंकि सबसे पहले हम लोग उसको पार्ट बाई पार्ट खोजते हैं कि विच पोर्शन में प्रॉब्लम आया, तब उसको ट्रबल शूट करते हैं। इसीलिए ये आपका पॉइंट्स लिखा है trouble shooting at make programming easier and reduce down time, कि because in the case of CNC है ना, it is very easy to identify the problem and once once what we get to know problem has come to the come to the respective location, we directly hit to the place. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, cost effective for controlling complex system. बिल्कुल राइट राइट, अगर हम लोग PLC का यूज करते हैं तो वो जो पूरा एंटायर सिस्टम हो जाता है वो बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है। क्यों? क्योंकि पहले तो कंट्रोलर ही बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, उसके साथ उसका सपोर्टिव डिवाइसेस भी उस पर मतलब कहीं ना कहीं कॉस्ट को ऐड करता है, और वो जो सिस्टम अपने आप में है वो सिस्टम का तो कॉस्ट है ही। तो वो सिस्टम जब मैनुअल था और मैनुअल से जब उसको ऑटोमेटेड बनाया गया तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एड ऑन डिवाइसेस उसके साथ, मतलब एडिशनल डिवाइसेस उसके साथ लगा, और वो क्या करता है कि उसका कॉस्ट को एक्सपेंसिव बना देता है, राइट। लेकिन नेक्स्ट मतलब स्टेटमेंट देखिए क्या बोलता है, reliable component which lasted for a long period of time. बिल्कुल, मतलब कॉस्ट इफेक्टिव तो होता ही है, कोई भी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस जो होता है वो तो आपका कॉस्ट इफेक्टिव होता ही है, लेकिन उसमें जो रिलायबल कंपोनेंट्स लगा हुआ होता है वो लॉन्ग मतलब लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए वो चलता है। इसकी वजह से क्या होता है कि अगर टाइम के रिस्पेक्ट में कॉस्ट को देखते हैं तो वो कहीं ना कहीं मतलब पूरे इंटायर सिस्टम को रिलायबल बना देता है, ठीक है ना। आगे देखिए, हाँ नेक्स्ट क्या कहता है, ADVANTAGE का नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, rugged and design to withstand vibrations, temperature, humidity and noise. देखिए क्या है कि PLC is very rugged in design, it can it can मतलब it can work under the different circumstances where vibration is more, temperature is more, humidity is more, even noise is more. मतलब कि PLC एक ऐसा PLC कंट्रोलर जो है एक ऐसा रस डिजाइंड है उसका कि ये अलग-अलग इन्वायरमेंट में भी इफेक्टिवली काम कर सकता है। जबकि जबकि और भी जो दूसरे कंट्रोलर हैं, अगर मान लीजिए माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो कंट्रोलर की बात करें तो वो कंट्रोलर हर एक कंडीशंस में काम करने के लिए मतलब सर्वाइवेबल नहीं है, वो कहीं ना कहीं मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। जैसे देखिए अगर एक एग्जांपल आप लीजिए, पीसी को ही लीजिए, अगर मान लीजिए ज़्यादा टेम्परेचर मतलब बढ़ गया है वैसे प्लेसेस पे अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा सा कहीं ना कहीं सिस्टम हैंग होने लगता है या इस तरीके का प्रॉब्लम वहाँ पे अराइज होने लगता है। फिर जैसे उसको हम लोग थोड़ा सा मतलब ठंडा होने देते हैं तो फिर फिर वो इफेक्टिवली और मतलब अच्छे तरीके से काम करता है। बट PLC के केस में ऐसा नहीं है, क्योंकि इसको मतलब इसको बनाते टाइमिंग में ही, मैन्युफैक्चरिंग करते टाइमिंग में ही वो सारे बातों का ख्याल रखा गया था कि हाँ भाई एक ऐसा प्लेस पे इसको यूज़ होना है जहाँ पे वाइब्रेशन ज़्यादा होगा, जब मशीन्स चलेंगे तो वहाँ पे टेम्परेचर भी ज़्यादा होंगे, नॉइज़ ज़्यादा होगा, ह्यूमिडिटी हो सकता है ज़्यादा, मतलब कुछ ऐसे इलाका है जहाँ पे कि मान लीजिए हमेशा ठंडा रहता है तो वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो सकता है, है ना, और डिफरेंट तरीके का नॉइजेज भी हो सकता है। तो ये सारे सर्कमस्टांसेस को देखते हुए इस PLC को बनाया गया है और ये ईजिली ही मतलब ये सारे कंडीशंस में सर्वाइव कर सकता है। तो ये PLC का एक ग्रेट ADVANTAGE है। नेक्स्ट क्या कहता है, interface to input and output already inside the controller. अब देखिए क्या है, मतलब कंट्रोलर के इंटरनली जो इनपुट पोर्ट है और आउटपुट पोर्ट है, तो बाहर से हम लोग कोई भी जो फिजिकल डिवाइसेस है उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इनपुट आउटपुट पे कनेक्ट कर सकते हैं, but we do not do any connection inside inside of the PLC. Why? Because input and uh, मतलब input uh, and output, मतलब connection between input and output is already done by the manufacturer at the time of manufacturing the device. ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, एक मिनट, हम्म, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो नेक्स्ट पॉइंट है easily programmed and have easily understood programming language. अब देखिए क्या है कि PLC के बारे में कहता है कि इसका जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो बहुत ही इजी है और उस लैंग्वेज को बहुत ही इजी से समझा जा सकता है। मतलब <coughs> ऐसा मतलब जैसा मेरा एक्सपीरियंस है या और भी जो स्टूडेंट लोग कहते हैं कि जो मतलब सी प्रोग्रामिंग है वो उसका जो सिंटैक्स है वो थोड़ा टफ है, उसको लिखना थोड़ा मुश्किल है और उसका प्रॉब्लम को फाइंड आउट करना है थोड़ा सा और भी मुश्किल है ऐसे। बट जहाँ तक PLC की बात है, ये PLC का जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है बहुत ही आसान है और उसको आसानी से समझा जा सकता है। अब ये चीज़ तो हम लोग देखेंगे तब जब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे, है ना। तब तक के लिए हम लोग थोड़ा वेट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जब प्रोग्रामिंग का अब जब प्रोग्रामिंग का टर्न आएगा तो उस टाइमिंग में उसका हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि हाँ भाई प्रोग्रामिंग क्या है, कैसे हम लोग करते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, DISADVANTAGE OF PLC. अब DISADVANTAGE का जो सबसे पहला पॉइंट है वो है वेरी एक्सपेंसिव। बिल्कुल ये बात तो है, क्योंकि ये हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं कि PLC एक <coughs> ऐसा कंट्रोलर है जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव है रादर देन ए जो micro processor, micro controller, ASIC design और डिफरेंट टाइप ऑफ जो भी कंट्रोलर्स मार्केट में अवेलेबल हैं, है ना। <coughs> अगर एक सिंपल माइक्रो प्रोसेसर का या माइक्रो कंट्रोलर का अगर कॉस्ट देखते हैं तो हज़ार से डेढ़ हज़ार, दो हज़ार तक में वो आ जाता है है ना, मैक्सिमम। अगर कंप्यूटर का भी मदरबोर्ड की बात करते हैं तो वो दो हज़ार तक में आ जाता है, राइट। लेकिन <coughs> अगर सिर्फ हम लोग PLC की बात करते हैं तो उसका एक छोटा जो नैनो PLC है उसका कॉस्ट करीब पड़ जाता है आपका आ, मतलब पंद्रह से बीस हज़ार रुपया का। तो वो कंट्रोलर्स का जो कॉस्ट है कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा होता है, तो वो एक्सपेंसिव है बिल्कुल। हम लोग छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स में इसको मतलब यूज़ नहीं कर सकते हैं, वहाँ पे इसको इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। इसका कॉस्ट मतलब एक्सपेंसिव होने के कारण ही। दूसरा पॉइंट बोलता है too much wire is required. बिल्कुल एक मतलब सर्टेन प्लेस पे बहुत ही ज़्यादा वायर्स होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इस कंट्रोलर में क्या होता है कि एक साइड में आपका इनपुट पोर्ट होता है, दूसरे साइड में आपका आउटपुट पोर्ट होता है, और इन बिटवीन जितना भी उसका सपोर्टिव सेक्शन है, सपोर्टिव डिवाइसेस है, जैसे power power supply section, controlling section जिसको सीपीयू सेक्शन बोलते हैं, और यूज़र मेमोरी, डेटा मेमोरी, जो भी सेक्शंस हैं वो सारे इसके बीच मतलब बीच में है, इनपुट एंड आउटपुट के बीच में। तो अगर जब हम लोग इनपुट को कनेक्ट करते हैं तो इनपुट साइड में ही एक सर्टेन प्लेस पे मतलब ह्यूज नंबर ऑफ वायर हो जाता है, और उसी तरीके से आउटपुट साइड में जब कनेक्ट करते हैं डिवाइसेस को तो आउटपुट साइड में ह्यूज नंबर ऑफ वायर हो जाता है। मतलब एक सर्टेन प्लेस पे बहुत ही ज़्यादा वायर्स हो जाते हैं जो कि दिक्कत कर सकता है मतलब प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने में, क्योंकि नंबर ऑफ वायर्स हैं तो वायर्स को मतलब वहाँ पे एक वायर का क्लटर है और उसमें से एक वायर को आइडेंटिफाई करना मतलब मतलब it looks quite tough, ऐसा है। It requires a skillful work force. अब देखिए क्या है कि जब PLC का यूज़ कहीं पे करते हैं तो इसको एक ऐसा आदमी चाहिए जो कि इसका नॉलेज रखता हो, मतलब जो मतलब जो कि मतलब इसके बारे में पढ़ा है, प्रोग्रामिंग सीखा है, ऐसा, राइट। अब ऐसा से काम नहीं चलेगा कि जैसे कुछ लोग होते हैं इंडस्ट्रीज में जो कि हाँ भाई मतलब उनके पास टेक्निकल डिग्री नहीं है बट वो काम को देखते देखते करते करते सीख चुके हैं तो वो कर रहे हैं। बट यहाँ पे नहीं, क्योंकि यहाँ पे प्रोग्रामिंग है और प्रोग्रामिंग आप सिर्फ देख करके सीख नहीं सकते जब तक कि उसका आपका आ, मतलब अंडरस्टैंडिंग नहीं होगा मतलब चीज़ों का, मतलब कि जो सिंटैक्स लिख रहे हैं उस सिंटैक्स का क्या मतलब है, तो हम लोग उसको कहाँ पे कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसको डिफरेंट तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए वहाँ पे हम लोग को जो एक स्किल फोर्स चाहिए, मतलब स्किल जो एक रिक्वायरमेंट है एक ह्यूमन का, वो क्या है, एक स्किल्ड ह्यूमन का रिक्वायरमेंट है, राइट। नेक्स्ट क्या कहता है कि a programming device could only be use in a specific brand of PLC. अब देखिए क्या है कि आपका जो प्रोग्रामिंग डिवाइस है है ना, मतलब कंप्यूटर, वो आपको इंटरैक्ट कर सकता है मतलब एक स्पेसिफिक ब्रांड ऑफ PLC के साथ। ऐसा क्यों बोल रहा है, कंप्यूटर की बात वो नहीं कर रहा है, बोला कि कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर उसका जो एप्लीकेशन मतलब सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड है, वो उसी कंपनी का इंस्टॉल्ड होना चाहिए जिस कंपनी का आपका हार्डवेयर है। अगर मान लीजिए एक कंट्रोलर है, रैंडम सा कोई भी कंट्रोलर का कोई एक एप्लीकेशन ले लीजिए और उसको कोई एक मतलब अनस्पेसिफिक कंट्रोलर के साथ उसको कम्युनिकेट करवाइए, इंटरेक्ट करवाइए और प्रोग्रामिंग लिख करके फीड करिए, वो मतलब कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश नहीं होने देगा। क्यों? क्योंकि हर एक कंट्रोलर का अपना एक मतलब ये होता है, मतलब वो मोड ऑफ प्रोग्रामिंग को एक्सेप्ट करता है, उसका एक प्रोटोकॉल होता है और उस प्रोटोकॉल के बियॉन्ड जाना नहीं चाहेगा, है ना। तो इसके लिए उस चीज़ का हम लोग को प्रॉपर ख्याल करना पड़ता है कि जिस कंपनी का आपका हार्डवेयर है उसी कंपनी का आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होना चाहिए और वो जिस वर्जन का है उसी वर्जन का आपका रिस्पेक्टिव सॉफ्टवेयर होना चाहिए, या रिस्पेक्टिव वर्जन के लिए कौन-कौन सा एप्लीकेशन मतलब एक्सेप्टेबल है, तभी वो जा कर के इंटरेक्ट करेगा और इंटरेक्ट करने देगा, अदरवाइज वो कहीं ना कहीं मतलब दिक्कत मतलब प्रॉब्लम क्रिएट करेगा वहाँ पे। लास्ट पॉइंट आपका कहता है क्या, sensitive to heat, dust, moisture, temperature and pressure. हाँ, सेंसिटिव है, है ना, कहने का मतलब कि बहुत ही सेंसिटिव है, लेकिन काम वहाँ पे करता है। मतलब इस पॉइंट पे हम लोग को ज़्यादा ध्यान नहीं देना क्योंकि ऑलरेडी हम लोग वहाँ पे एडवांटेज में बात कर चुके थे, तो फिर डिसएडवांटेज में इसको कहने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, अब थोड़ा सा देखिए इसका हिस्ट्री के बारे में हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखता है हिस्ट्री ऑफ PLC. अब हिस्ट्री ऑफ PLC में हम लोग को ये नहीं पढ़ना कि ये कब हुआ, किसके द्वारा हुआ, क्या क्या क्या, उतना ज़्यादा नहीं, just for having information, right. सबसे पहले यहाँ पे बोला कि PLC first introduced in 1960s, मतलब 1960 में सबसे पहले PLC इंट्रोड्यूस हुआ। Earlier were based on the concept of relay logic. देखिए आप लोग को रिले पढ़ाने का क्या मतलब था, क्योंकि PLC works on relay logic, so if you do not have the knowledge of relay and contactor then you won't be able to understand the mechanism of PLC, right. मतलब कि see, in PLC programming depends on relay logic. So if you understand the function of relay in a proper way, then you could able to do the programming in a, a proper manner. So that is why it is very essential to know about the relay in advance before going, uh, before going to the programming, uh, no, uh, मतलब before going to the programming of what PLC. ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्या बोला, it is its development begun in 1968। ये देखिए क्या हुआ कि सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ PLC 60 में और 68 में इसका डेवलपमेंट स्टार्टिंग हुआ किसके द्वारा, यूएस की एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी उसके द्वारा। और the first PLC which was introduced was, देखिए जो पहला PLC जो इंट्रोड्यूस हुआ था उस PLC का नाम था मॉडिकॉन, मॉडिकॉन है ना।
इसका ना, इसका इसका यहाँ पे पूरा कंप्लीट नेम क्या था, मॉड्यूलर डिजिटल कंट्रोलर। ये देखिए मॉड्यूलर डिजिटल कंट्रोलर इसका नाम था। इन अ कमर्शियल फील्ड, मतलब जो सबसे पहले कमर्शियल फील्ड में यूज हुआ था। फिर उसके बाद देखिए क्या हुआ कि उसी PLC में 1973 में कम्युनिकेशन एबिलिटीज को मतलब डेवलप किया गया, है ना, वहां पे कि भाई अब ये तो PLC कंट्रोलर है, बट इसका क्या होना चाहिए, कम्युनिकेट करना चाहिए। मतलब कोई ना कोई एक PLC मतलब पीसी होगा जिस पीसी में प्रोग्राम बनाएंगे और उस पीसी के द्वारा हम लोग प्रोग्राम को फीड करेंगे। तो फीड करेंगे किसको, कंट्रोलर को। तो कंट्रोलर और पीसी के बीच में कहीं ना कहीं एक कम्युनिकेशन होना चाहिए। इस एबिलिटी को डेवलप किया गया 1973 में, ऐसे कर करके, ठीक है। 1980s में हम लोग वहां पे एक और मतलब स्टैंड कम्युनिकेशन को थोड़ा सा स्टैंडर्डाइज किए और जिसका हम लोग नाम दिए प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल कहने का मतलब क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स या सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, राइट। इसमें क्या होता है कि जैसे अगर इसको समझाएं प्रोटोकॉल के बारे में <clears throat> तो देखते हैं पहले का हम लोग का जो मतलब टेलीफोन जो था वो देखते हैं उसमें क्या होता था, वन वे कम्युनिकेशन होता था। मतलब कि एक साइड से जो स्पीकर होता था वो बोलता था और लिसनर होता था वो सुनता था, है ना। <clears throat> बट आज के टेलीफोन में ऐसा नहीं है, दोनों साइड से दोनों कोई बोल सकते हैं और दोनों कोई सुन सकते हैं, है ना, ऐसा है। इस चीज़ का एक बेस्ट एग्जांपल है जो देखिए डिफेंस एरियाज में अभी भी हम लोग वॉकी टॉकी यूज़ करते हैं, उसमें देखिएगा क्या होता है कि जब वो स्पीकर होता है वो बोलता है तो जो दूसरे साइड में जो लिसनर होता है वो सुनते रहता है। अब वो कैसे समझता है कि जो स्पीकर का जो स्टेटमेंट है वो ओवर हो गया, तो लास्ट में अपना स्टेटमेंट खत्म करने के बाद वो एक वर्ड बोलता है ओवर, जिससे कि लिसनर को पता चलता है कि now statement of the speaker has over, now is my turn to speak and he is ready to listen. समझ में आ रहा है ना, कुछ इस तरीके का वहां पे एक मतलब अंडरस्टैंडिंग है उस वर्ड का, उस मतलब उस वर्ड को लेकर के, राइट। और वैसे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश होता है तो वो कहीं ना कहीं ज़्यादा सिक्योर मोड ऑफ कम्युनिकेशन था, क्योंकि वन वे में क्या होता था कि आपका जो मतलब आ, मतलब जो जो भी मैसेज होता था, इंफॉर्मेशन होता था, वो ज़्यादा सिक्योर होता है और वो वन वे होता है, दोनों तरह दोनों साइड से आपका इंफॉर्मेशन पास नहीं होता है। बट उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिले था, उसको और थोड़ा सा स्टैंडर्ड किया और उसके बाद टू वे कम्युनिकेशन हुआ। दोनों मतलब टू वे कम्युनिकेशन में हुआ कि बोथ आर फ्री और independent to speak at any point of time and can listen at any point of time. ये ऐसा था, है ना, जो आज के डेट में हम लोग मतलब जिस कंसेप्ट पे आज के डेट के जितने भी सारे मतलब फ़ोन हो गए या मोबाइल हो गए, वो सारा चीज़ बनाया गया है। तो कम्युनिकेशंस के एरिया में भी ऐसे डेवलपमेंट हुए हैं, राइट।
इसके बाद देखिए हिस्ट्री ऑफ PLC में क्या क्या बोलता है कि 1990s में इंट्रोड्यूस हुआ न्यू प्रोटोकॉल जिसका कि ये नाम दिया गया और वो मर्ज किया गया इस PLC मतलब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ, है ना, मतलब कहाँ पे, इंटरनेशनल लेवल पे, राइट। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि PLC programming in FBD, STL और ladder. What is the meaning of these three words, FBD, STL, ladder? कहने का मतलब कि जो PLC का जो बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो आपका पाँच है, है ना। एक तो तीन तो आप यहाँ पे देख रहे हैं, दो और है, एक है आपका एफ वी डी, एस टी एल और, अ, लैडर, और एक है आपका स्ट-, स्टेटमेंट लिस्ट, और एक है आपका और, अ, एक और कुछ है, है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं एफ वी डी को बोलते हैं फंक्शनल ब्लॉक डायग्राम, एक होता है स्टेटमेंट टेक्स्ट लिस्ट और एक होता है लैडर, है ना। एक होता है I L instruction list और एक होता है और आपका कुछ और है, अभी माइंड से ये है स्किप कर गया है, इसको हम लोग आगे देखते हैं क्या था, है ना। बट वो जो दोनों है लास्ट का, वो जो यहाँ पे मेंशन नहीं है, वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या है कि आज के डेट में वो एब्सोल्यूट हो चुका है, उसका यूज ज़्यादा नहीं होता है। और ये तीनों जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये आज के डेट में ज़्यादा यूज होता है। बट जहाँ तक हम लोग इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लैडर का हम लोग यूज़ करते हैं, लैडर। और जो खास करके स्कूल या कॉलेज हैं वहाँ पे, मतलब इंडिया के जो इंडिया का जो स्कूल और कॉलेज है वहाँ पे हम लोग लैडर को ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि ये एक ईजिएस्ट वे मतलब मोड ऑफ प्रोग्रामिंग को अलाउ करता है। मतलब आप इसमें अच्छे तरीके से प्रोग्रामिंग को सीख सकते हैं क्योंकि स्टेप बाय स्टेप इसमें प्रोग्रामिंग होता है और कोई टेक्स्ट मतलब इसमें कोई मतलब टेक्सचुअल प्रोग्रामिंग नहीं होता, इसमें जस्ट एक डायग्राम मतलब डायग्राम बना करके करते हैं। तो टेक्स्ट से हम लोग ज़्यादा मतलब टेक्स्ट जो है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स मेथड है प्रोग्रामिंग को समझने का, लेकिन जो आपका सर्किटरी और जो स्टेप वाइज मेथड होता है इसमें हम लोग क्या करते हैं, प्रोग्रामिंग को ईजिली समझते हैं, इसलिए लैडर को हम लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं। But F B D S T L क्या है, ये हम लोग का फॉरेन कंट्रीज में ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चलता है। तो यहाँ पे क्वेश्चंस भी आ सकता है कि सर अगर मान लीजिए हम लोग यहाँ पे पढ़े हैं तो हम लोग तो जानते हैं लैडर, बट सपोज कि अगर हम लोग को ऐसा कुछ अपॉर्चुनिटी मिलता है कि फॉरेन जाने का है और हम लोग सीखे हुए हैं PLC और वहाँ के कंपनीज में काम करना है तो कैसे करेंगे? तो इसके लिए घबराने का बात नहीं है। सॉफ्टवेयर में ये एक ऑप्शन है कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को आप बिना जाने हुए उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं वन इंटू अनदर। सो इसके लिए मतलब घबराने का कोई बात नहीं है कि आपको तीनों लैंग्वेज को जानना है, नहीं, if you know any one it's enough, right, to make the programming. क्यों? क्योंकि easily one language can be converted into other other, ठीक है ना। सो इसके लिए कोई मतलब ये डिफिकल्ट, डिफिकल्टीज नहीं है, राइट। नेक्स्ट, अब देखिए क्या है application of PLC. Application of PLC में क्या क्या है भाई, तो यहाँ पे कुछ कुछ एप्लीकेशन है जिसका कि यहाँ पे मतलब लिखा हुआ है कि ये सब जो भी सारे एरियाज हैं वहाँ पे हम लोग PLC को यूज़ करते हैं, ठीक है ना। बोला PLC can be used in every field where automation is required. Here are few applications of PLC. क्या क्या है, कन्वेयर सिस्टम। जैसे देखिए जितने भी आपका कोल इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे कि देखिए कोल का मतलब ट्रांसफ़र होता है one place to another place, right. या जितने भी food and package food packaging industries है, बेवरेजेस इंडस्ट्रीज है, जहाँ पे क्या होता है कि कन्वेयर बॉटल मतलब जो बॉटल है कन्वेयर पे रखा हुआ है उसमें फिलिंग हो रहा है और वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जा रहा है। या फूड पैकेजिंग इंडस्ट्रीज में भी सेम एप्लीकेशन है। तो वहाँ पे प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए आपका कन्वेयर कन्वेयर को कंट्रोल करने के लिए PLC का यूज होता है। दूसरा है आपका एलिवेटर। एलिवेटर में भी PLC का कंट्रोल मतलब को हम लोग PLC का यूज करते हैं एलिवेटर को कंट्रोल करने के लिए। जैसे आ, मतलब आ, घर के में देखिए जो मतलब आ, जितने भी मतलब बिल्डिंग्स होते हैं जो बहुत हा, मतलब हाइटेड होता है, उस बिल्डिंग में जो उस बिल्डिंग का जो एलिवेटर्स होते हैं वो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग वहाँ पे PLC का यूज़ करते हैं। इवन तो ऐसे मतलब मोटर होता ही है और बटन मैनुअल स्विचेस होता है जिसको क्या प्रेस करिए और ये सब कंट्रोल कर सकते हैं, बट ऐसा कोई बात नहीं है। वहाँ पे अगर आप उसको ऑटोमेट करना चाहते हैं तो वहाँ पे PLC, और देखिए जहाँ पे भी ऑटोमेशन का बात आता है तो आप उसको ईजिली कंट्रोल कर सकते हैं, राइट। फिर क्या है wood working machinery. Wood working machinery मतलब जहाँ पे हम लोग वुड का जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं और वहाँ पे जो मशीन्स का यूज़ करते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए भी हम लोग PLC का यूज़ करते हैं। पैकेजिंग इक्विपमेंट्स, इसके बारे में देखिए हम लोग ऊपर ही में ही बात कर कर लिए थे, फूड पैकेजिंग इंडस्ट्री या और भी किसी भी तरीके का जो पैकेजिंग इंडस्ट्रीज है वहाँ पे हम लोग इसको यूज़ करते हैं। प्लेसमेंट सिस्टम, जैसे देखिए जितने भी और जितने भी ऑटोमो ऑटोमोबाइल सेक्टर्स हैं वहाँ पे क्या होता है कि बड़ा बड़ा जॉब बनता है, टूल्स टूल्स बनते हैं, डाई बनते हैं, उसको प्लेस प्लेस करना एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक, तो वहाँ पे हम लोग का जो ओवरहेड क्रेन होता है या और भी डिफरेंट इक्विपमेंट्स है उसका कंट्रोलिंग होता है, है ना, उसको उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि इसका PLC का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सब सारे डिफरेंट मतलब एरियाज हैं जहाँ पे हम लोग PLC का यूज़ करते हैं। और इतना ही नहीं, घर से लेकर के इंडस्ट्रीज तक जहाँ भी हम लोग यूज़ करना चाहें PLC किसी भी एप्लीकेशन को करने के लिए, तो हम लोग PLC का यूज़ कर सकते हैं, there is no restriction. आगे बढ़ते हैं, देखिए उसका एक छोटा सा एग्जांपल दिखाया है कन्वेयर का, कोई एक इंडस्ट्रीज है जहाँ पे देखिए क्या होता है, इधर में मशीन्स है और यहाँ पे कन्वेयर लगा हुआ है कि ऑब्जेक्ट जो भी अगर यहाँ पे आएगा वो इजीली इधर में आपको मतलब कन्वे करके यहाँ पे ले आया जाएगा with the help of conveyor, ठीक है। यहाँ पे लिखा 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 भी है, here is this picture shows the conveyor system where each segment runs by a motor, है ना, जितने भी सेगमेंट है वो मोटर के थ्रू कंट्रोल होता है और इस सारे सेगमेंट को फाइनली कंट्रोल करने के लिए PLC का यूज करते हैं। And the whole system is running through PLC. समझ रहे हैं ना कि इसको चलने के लिए एक मोटर, इसको चलने के लिए एक मोटर, इसको चलने के लिए एक मोटर, और इस तीनों मोटर को एक सीक्वेंस में कंट्रोल करने के लिए एक कंट्रोलर जिसका नाम है PLC. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, Types of PLC. बिल्कुल देखिए, there are types of PLC till now. अभी तक कुछ ऐसे ऐसे PLC हैं। देखिए यहाँ पे micro PLC, mini PLC, rack PLC, nano PLC. और इसके बारे में देखिए क्या लिखा है कि nano PLC is the smallest PLC, ठीक है ना। उसके बाद आपका माइक्रो PLC, उसके बाद आपका mini PLC and the biggest one is rack. अब इस सब में डिफरेंस क्या है समझिए। ये सब जो PLC है आपका नैनो, माइक्रो, मिनी, है ना, ये सब जो आपका PLC है आपका मतलब दोनों में देख सकते हैं किसमें, नैनो, माइक्रो, मिनी, ये तीनों मतलब नैनो, मिनी, माइक्रो, दब रैक, ऐसा होता है सीरियल से। Nano PLC, mini PLC, micro PLC, rack PLC, है ना। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है कि नैनो PLC जो सबसे स्मॉलेस्ट है, इससे बड़ा होता है मिनी PLC, इससे बड़ा होता है माइक्रो PLC, माइक्रो PLC से बड़ा होता है, रैक PLC, ठीक है। नहीं, सबसे छोटा नैनो PLC, उसके बाद माइक्रो PLC, उसके बाद बड़ा बाद मिनी PLC, उसके बाद रैक PLC, ऐसे है सीरियल, ठीक है ना। मिनी, मिनी माइक्रो मतलब नैनो, माइक्रो, मिनी, रैक, ठीक है। अब देखिए इस तीनों में डिफरेंस क्या है, चारों में डिफरेंस क्या है कि नैनो, मिनी, माइक्रो जो है आपका मॉडुलर PLC है, नहीं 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 नहीं, कॉम्पैक्ट PLC है। और ये जो आपका रैक है वो आपका मॉडुलर डिजाइन है, मतलब डिजाइन के लेवल पे तीनों में डिफरेंस है। Nano PLC, mini PLC, micro PLC are modular in sorry are compact in design, but whereas rack PLC is concern it is modular in design. कहने का मतलब कि यहाँ पे एड ऑन का स्कोप है, बट इसमें एड, इस तीनों में एड ऑन का कोई स्कोप नहीं है। एक बार जो मैन्युफैक्चरिंग होकर के आ गया कि इस PLC में इतना पोर्ट है तो उतने ही डिवाइसेस को ये चलाए, मतलब चला सकता है, जबकि रैक में ऐसा नहीं है। एज पर नीड इसमें हम लोग मॉड्यूल को और ऐड करके और नंबर ऑफ डिवाइसेस को चला सकते हैं। इसी, इसीलिए मतलब इसी बेनिफिट के कारण इस रैक PLC को ज़्यादा हम लोग इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं और इसको भी हम लोग इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं, बट जहाँ पे देखते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे कुछ सेलेक्टेड इनपुट आउटपुट है तो वहाँ पे यूज़ करते हैं। और जहाँ तक इस नैनो PLC का बात है, इस नैनो को हम लोग इंडस्ट्रीज में ज़्यादा यूज़ नहीं करते, इसको हम लोग कॉलेजेस में यूज़ करते हैं प्रोजेक्ट वर्क के लिए, क्योंकि ये पहले जो था आपका मिनी माइक्रो रैक ही था, ये तीन PLC था। लेकिन क्या था कि अगर हम लोगों को प्रोजेक्ट में यूज़ करना हुआ तो कोई छोटा PLC था नहीं और उतना ज़्यादा कॉस्ट हम लोग लगा नहीं सकते थे, मतलब पचास हज़ार रुपये एक लाख रुपया प्रोजेक्ट में एक कंट्रोलर को खरीदने के लिए। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से एक PLC बनाया गया जो स्पेसिफिकली कि बहुत ही छोटा है, मतलब 10-12 इनपुट आउटपुट का है ना, उससे भी कम, मतलब 5 से 7 इनपुट आउटपुट का, कि जिसको हम लोग प्रोजेक्ट वर्क के लिए कॉलेजेस में यूज कर सकते हैं, मतलब पंद्रह बीस हज़ार रुपया तक में, है ना। तो इसके लिए इस नैनो को बनाया गया।
आगे देखिए इसमें लिखा भी है कि जो आपका माइक्रो PLC है उसमें आपका 15 टू 20 इनपुट आउटपुट होते हैं, सॉरी इनपुट होते हैं और 10 टू 12 आउटपुट होता है, ठीक है, है ना। मतलब इसी मतलब उसका साइज के अकॉर्डिंगली PLC को ये किया गया है, डिवाइड किया गया है। अब देखिए मिनी PLC में क्या होता है, 100 से 200 इनपुट आउटपुट पोर्ट होते हैं। देखिए यहाँ पे बोला ना, रैक PLC में देखिए क्या होता है कि इस consist of thousands of input output as per their requirement. देखिए यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे स्कोप होता है कि आप थाउजेंड्स ऑफ इनपुट आउटपुट को कनेक्ट कर सकते हैं एक PLC के साथ, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऐसे रैक सिस्टम है, रैकिंग सिस्टम है। आप मॉड्यूल को लाइए, इस, इसमें इंसर्ट करिए और उसको कनेक्शन करके आप उसको चला सकते हैं, ठीक है ना। ऐसे यहाँ पे देखिए लिखा भी है, it, it consist of separate modules, जबकि वहाँ पे सेपरेट मॉड्यूल नहीं होते हैं, वहाँ पे एक मतलब फिक्स्ड मॉड्यूल होता है इसमें मिनी में, और वो सब में तो आपका फिक्स्ड कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है ही, तो उसमें तो आपका आ, मतलब लिमिटेड नंबर ऑफ पोर्ट्स ही होता है, उसमें तो कोई स्कोप ही नहीं होता, ठीक है। इसके लिए मतलब ये मतलब यही मतलब यही जो है आपका मेन डिफरेंस डिफरेंस है मिनी माइक्रो रैक नैनो के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिए आ, मतलब PLC मैन्युफैक्चरर्स कौन-कौन से हैं, मतलब कौन-कौन सी कंपनी है जो PLC को बनाती है। तो सबसे पहले देखिएगा क्या है, स्विट्जरलैंड की दो कंपनी है, है ना। यहाँ पे आ, आ, मतलब उसका थोड़ा सा अटपटा नेम है, है ना, स्विट्जरलैंड की है। फिर यहाँ पे देखिए क्या है, शाय है ना, वेड वेड म्यूलर, ऐसे कर करके ये सब स्विट्जरलैंड का जो नेम है वो है आपका लैंग्वेज है। फिर देखिए यूरोपियन जो कंट्रीज हैं उसमें सबसे ज़्यादा देखिए क्या है, सीमेंस है, एबीबी है, ग्रुप श्नाइडर है, माना वैंग वैगो करके है, फोनिक्स करके है, है ना। ये सब सारे जो PLC यूरोपियन मार्केट में ज़्यादा चलता है, जिसमें से देखिए सबसे ज़्यादा क्या बोल रहा है कि 16% जो मार्केट है वो आपका सीमेंस कवर कर चुका हुआ है वर्ल्ड वाइड। और यहाँ पे देखिए सॉरी मतलब यूरोपियन मार्केट में है, और वर्ल्ड वाइड मार्केट में जो PLC मतलब जो PLC यूज होता है वो कौन कौन सा है, जीई फानुक, हनीवेल, है ना, इनवेसिस, फॉक्स ब्रो बोलते हैं, Rockwell, Allen Bradley, Emerson, Hitachi, Toshiba, है ना, फुजी फुजित्सु, योकोगावा, ऐसे कर करके यहाँ पे ये सब सारे जो भी कंपनीज हैं, ये सब सारे कंपनीज का PLC मार्केट में अवेलेबल है, जो वर्ल्ड वाइड लेवल पे यूरोपियन मार्केट में और स्विट्जरलैंड में की दो ही कंपनी है, है ना, है। इसमें इंडिया का नाम देखिए कहीं भी नहीं है, क्योंकि इंडिया इस टाइप का कंट्रोलर बनाता ही नहीं है, ठीक है, सिर्फ इंडिया यूज करता है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, और अगले क्लासेस से हम लोग मतलब अगले क्लास में आप लोग को हम सॉफ्टवेयर से मतलब इंटरेक्ट करवाएंगे और उसके बारे में बताएंगे, ठीक है।
Thank you so much. अगर कोई आप लोग को इसमें डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, और अगर या तो ऐसा होता है तो आप आ, को मतलब वहाँ पे क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, उसका आ, मतलब जवाब देंगे, दिया जाएगा। फिर से once again thank you so much for मतलब having such a patience for listening, right.